आप अपने दस्तावेज की गड़बड़ी का सुधार नहीं करवाए हैं, भविष्य में आपको ही दिक्कत होने वाला है। एक बात तो समझ लें सबसे पहले कि आपका जो जमीन का कागजात है, अगर किसी प्रकार की उसमें त्रुटि है और अभी तक आप उसमें सुधार नहीं करवा पाए हैं, या तो आपके जमीन का रसीद हो, अगर रसीद में गड़बड़ी हुई है तो आपको क्या करना है, कैसे सुधार करवाना है। जमीन रसीद में मान लेते हैं कि प्लॉट का नंबर सही नहीं है, नाम सही नहीं है, ठीक है, या खाता खतौनी जो है वो सही नहीं है, तो ये तमाम जो इन्फॉर्मेशन है, जानकारी है, उसका सुधार आपको कैसे करना है। खतियान में हुई गड़बड़ी का सुधार कैसे करेंगे। मान लेते हैं खतियान में ही त्रुटि है, जमीन आपकी है और आपके पास जमीन का खतियान है ही नहीं, तो इसकी जो आप जो समस्या है, इस समस्या का हल आप कैसे आसानी से जो है वो निकाल सकते हैं। साथ में जमीन रजिस्ट्री की अगर बात करें तो जमीन का रजिस्ट्री में हुई गड़बड़ी का सुधार कैसे करें, तो जमीन रजिस्ट्री ये जो कागजात है वो आपको निबंधन कार्यालय से प्राप्त होता है। अब इसमें मान लेते हैं कुछ त्रुटि हो गई, जो आपको पोजीशन ये मिलना चाहिए था और आपको मिल गया ये पीछे वाला, तो आपको नहीं ये वाला ही चाहिए था, इस साइड में चाहिए था, तो ये चीज जो है इसका क्या सुधार संभव है। प्लॉट नंबर यहाँ पर गलत लिखा चला गया है, या जो खाता खतौनी है वो यहाँ पर गलत लिखा चला गया है, तो ये इस प्रकार का जो समस्या है इसका सुधार कैसे होगा, क्या इसका सुधार संभव है, सुधार कैसे किया जाता है, कहाँ एक तरह से आप जा सकते हैं, किससे मिल सकते हैं, क्या प्रक्रिया होता है, कौन सा फॉर्म भरना होता है, फॉर्म भरने के बाद कहाँ जमा करना होता है, तो ये सभी जो समस्या है उसका हल अगर आप अभी तक नहीं निकाल पाए हैं तो समझ लीजिए कि भविष्य में आपको और दिक्कत होने वाला है। कि अब जो आगे का समय है, आगे का जो युग है, वो ऐसा युग नहीं है कि ये जो आप कागजात देख रहे हैं इस कागजात का कोई वैल्यूएशन रह जाएगा। आपका जो प्रॉपर्टी है, आपके पास जो संपत्ति है, वो अब जो है एक डिजिटल प्लेटफॉर्म पे, अब जो है ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे जब चला जाएगा तो इस डॉक्यूमेंट का कोई मतलब नहीं रह जाएगा। आज आपके पास आपके खाते में कितना पैसा है ये सिर्फ आप जो है अकाउंट का बैलेंस देख लेते हैं, पता कर लेते हैं, ठीक है। आपके खाते में जो भी अमाउंट है वो आप जो है अकाउंट बैलेंस देखकर जो है पता कर लेते हैं। लेकिन आपके पास कोई ऐसा स्लिप है, कोई ऐसा प्रूफ है जिससे ये साबित हो सके कि आपके खाते में कितने पैसे हैं?
अगर आपको मांग दिया जाए तो आप हो सकता है कि जो है, जो बैंक के द्वारा पासबुक मिला हुआ उसको अपडेट कराने लगे। तो देखें यहाँ पर अगर आप उसको अपडेट नहीं करवाए हैं तो फिर आपके पास क्या प्रूफ है? आपके पास सिर्फ ये प्रूफ है प्रूफ है कि आपके जो एक तरह से जो बैंक अकाउंट है है ना, या जिस जहां पर भी बैंक अकाउंट है वहां पर ये आपका जो खाता का नंबर है, ये उससे संबंधित जो भी इंफॉर्मेशन है उसको चेक करने के बाद आप अकाउंट का बैलेंस जो है और डिजिटल प्लेटफॉर्म पे आसानी से देख पाते हैं। तो क्यों ना जो आपके पास प्रॉपर्टी है उसको भी इसी प्रकार से जो है एक तरह से डिजिटल पे अपडेट कर दिया जाए कि अगर कोई खरीद बिक्री करेगा तो भी वो आसानी से कर सकता है, लेकिन उसके प्रक्रिया होंगे, इसलिए कि सरकार के द्वारा टैक्स भी तय किया जाता है और साथ में सरकार के टैक्स के अलावे भी बहुत सारे टर्म एंड कंडीशन इसमें होते हैं। जैसे कि अगर कोई प्रॉपर्टी है, कोई अगर सेल भी कर दिया तो उसका पोजीशन भी उसको मिलना चाहिए। तो ये सभी समस्या जो है का हल आपको है कि आपको अपने डॉक्यूमेंट में सुधार कर लेना चाहिए, इसलिए कि भविष्य में अगर ये आपका डिजिटल प्लेटफॉर्म पर, ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर जो कंप्लीटली है वो चला जाएगा, ऑफलाइन का सारा सिस्टम अगर बंद हो गया तो फिर आपको दिक्कत ना हो। अब है कि जमीन रसीद में है गड़बड़ी, कैसे करना है सुधार? तो जमीन रसीद का जो सुधार की बात है, अगर ये सबसे पहले क्या है कि आपका कोई भी ऐसा दस्तावेज है जिससे आपका ये रसीद बना, रसीद ऐसे नहीं बन जाता है, या तो आपका परिवार में जो है यहाँ पर बंटवारा हुआ होगा, या आप आपके पास किसी भी प्रॉपर्टी का कोई वसीयत होगा, या आपके पास कोई प्रॉपर्टी का आपको गिफ्ट में मिला होगा, या आपके पास उसका केवाला होगा, तो उसमें जो भी एक तरह से मेंशन है और आपका जो रस, उससे बना हुआ ये रसीद है उसमें अलग है, तो आप इससे इस दस्तावेज के प्रूफ के आधार पर इसका सुधार जो है अपने अंचल स्तरीय जो रेवेन्यू ऑफिसर है उससे करवा सकते हैं। ये अगर आपकी जो समस्या, आपकी जो त्रुटि है उसका हल निकल सकता है। लेकिन अब है कि इसमें रसीद में तो गड़बड़ी है ही, साथ में इन सभी दस्तावेज में भी गड़बड़ी है, तो फिर आप जो है एक अंचल स्तरीय रेवेन्यू ऑफिसर से ना आप अपना बंटवारा का कागज आपने खुद तैयार किया है तो आप उसमें आपस में खुद सुधार करवाएंगे। वसीयत जो है जिन्होंने लिखा है उनके द्वारा सुधार होगा। गिफ्ट डीड जिन्होंने किया है उनके द्वारा सुधार होगा। केवाला जिससे संपत्ति खरीदे हैं उसके सपोर्ट से सुधार होगा। आसानी से उनके सपोर्ट से सुधार होगा। ऐसे तो अगर एक दावेदारी और एक होता है कि ठीक है इसमें मेरी गलती है और ये होना चाहिए, तो एक सपोर्ट है, वो अलग बातें हैं। अब मान लेते हैं जो विक्रेता है वो ये बात को एग्री नहीं करे, वो सुधार नहीं करना चाह रहा है विक्रेता आपके जो केवाला में आपकी जो रजिस्ट्री है उसमें, तो अगर आपका केवाला बैनामा जो है, रजिस्ट्री जो है, उसमें आप सुधार कराने का सोच रहे हैं, लेकिन जो अगर जमीन का विक्रेता जो है, है ना, मान लेते हैं इस जमीन इस प्लॉट को बेच दिया गया, ठीक है, अब इसमें जो जमीन का विक्रेता है, जमीन का विक्रेता वो आपको सपोर्ट नहीं कर रहा है, तो सपोर्ट नहीं कर रहा है तो इसमें हुई जो त्रुटि है उसका सुधार आप कैसे करवाएंगे? सपोर्ट तो चाहिए ही चाहिए। अगर वो सपोर्ट करेंगे तभी आप इसमें जो हुई गड़बड़ी है उसका सुधार करवा पाएंगे, अन्यथा आप सुधार नहीं करवा पाएंगे। तो सुधार करवाने के लिए सपोर्ट की जरूरत पड़ेगी। अब सवाल उठता है यहां पर कि जो यहां पर एक तरह से जमीन की रजिस्ट्री है उसमें जो है पोजीशन गलत हो गया है, जमीन में की रजिस्ट्री में मान लेते प्लॉट का नंबर ही गलत हो गया है, जमीन रजिस्ट्री में मान लेते हैं खाता संख्या गलत हो गया है, तो देखें इसका सुधार दोबारा एक तरह से एक प्रक्रिया के तहत जो है उससे संबंधित डीड बनाकर एक तो कर सकते हैं। दूसरा, विक्रेता अगर आपके पक्ष में नहीं है तो आप उसके लिए आप जो है सिविल कोर्ट का सहारा ले सकते हैं। विक्रेता आपको जमीन की रजिस्ट्री कर ही नहीं रहा है, करेगा ही नहीं, तो कैसे सुधार करवाएंगे? सुधार करवाने के लिए जमीन की रजिस्ट्री की जरूरत पड़ेगी और विक्रेता जो है वो आपको जमीन की रजिस्ट्री नहीं कर रहा है तो आप इसका सुधार कैसे करवा लेंगे? संभव है? नहीं संभव है। तो इस प्रकार से जो है विक्रेता का सपोर्ट भी बेहद जरूरी है, नहीं तो फिर मामला कोर्ट में जाएगा, नोटिस भेजेंगे, उससे पूछा जाएगा जमीन आप बेचे हैं, आप जमीन बेचे हैं इसको? तो बोलेगा हाँ हम बेचे हैं। कौन सा जमीन बेचे हैं? तो बोलेगा ये 101 बेचे हैं। तो 101 बेचे तो 101 आपका है पूरा। ये चीज जो है सीधी सी बात समझने वाली बात है। 101 जो है आप बेचे हैं तो 101 आप यहां पर जो मान लेते हैं गलत बोल दिया प्लॉट नंबर, उसका है ही नहीं। तो देखें ये जो है कहने का मतलब उसका, उसको साफ साफ ये कहना पड़ेगा।
कि वो जो है कौन सा जमीन जो है वो बेचा है, साफ साफ कहना पड़ेगा। उस बात को आप जो है समझें ना समझें, ठीक है। लेकिन अगर आप मान लेते हैं जमीन बेचे हैं, आपको कोर्ट में बुलाया जाएगा तो आपका जो जमीन रहेगा वही बात तो वहां बोलेंगे। अगर गलत बोलेंगे तो फिर आपको पता है कि आपके ऊपर भी कार्रवाई की जाएगी। अब साफ साफ जो है आपकी वो जमीन ही नहीं है, आप दूसरे की जमीन को बोल रहे हैं हम वो प्लॉट बेचे हैं, दूसरी की जमीन के आप कैसे बेच सकते हैं? ये तो धोखा करना हो गया, फ्रॉड करना हो गया, तो आपको और समस्या उत्पन्न हो सकता है। अब यहाँ पर देखें जो जमीन रजिस्ट्री में एक तरह से हुई गड़बड़ी की बात करेंगे, जमीन रजिस्ट्री में अगर कोई गड़बड़ी हुई है तो उसका सुधार कैसे होगा, उस सुधार के लिए क्या करना है। मैं तो ये तो हम आपको बता चुके हैं कि क्या क्या करना पड़ेगा ये। लेकिन खतियान में अगर गड़बड़ी है तो उसमें क्या करेंगे? तो खतियान में गड़बड़ी देखें, खतियान अगर जो है, खतियान में अगर ये खतियान किसी और के नाम से इसका खाता बन गया है, इस किसी और के नाम से इसका खतौनी बन गया है, तो ये जो समस्या है इसका सुधार के लिए, सुधार के लिए समय दिया गया था। हमारे जो पूर्वज होंगे, आपके जो पूर्वज होंगे, उनको मान लेते हैं कि उनको इतनी जानकारी नहीं थी, वो सुधार नहीं करवा पाए, जमीन से जुड़े हुए नहीं थे, सुधार नहीं करवा पाए, इतना इंफॉर्मेशन इजीली प्राप्त नहीं होता था, उनको पता भी नहीं चला और उनके साथ जो है ग्रामीणों के द्वारा धोखा किया गया, पता चला ही नहीं कि उनका जमीन जो है वो गड़बड़ा गया है, उसमें त्रुटि हो गई है। उनको लगा जमीन हमारे कब्जे में है, कौन हमसे जमीन ले लेगा, ये तो मेरी जमीन है। अब जब एक समय बीतता गया और जब उनका पुराने के एक तरह से पुराना प्लॉट नंबर से, ये जो पुराना प्लॉट नंबर है, इससे सरकार को कर जाना, सरकार को राजस्व जाना यहाँ पर जो है बंद हो गया। मतलब आप कह सकते हैं पुराना से रसीद कटना जो है वो बंद हो गया। पुराना जो का जो रसीद है, पुराना जमीन का जो एक तरह से जमीन का जो पुराना रसीद है, तो वो कटना क्या हो गया, बंद हो गया। अब बंद हो गया तो जो राजस्व की बात है अब तो आपको नए से देना होगा। देखा गया कि नया दूसरे के नाम पर दर्ज है, तो मैं आपको बता दूं, अगर जो नया एक तरह से जमीन का खतियान है, अगर वो दूसरे के नाम से दर्ज है तो उसके सुधार के लिए उस समय तो उनको उतने एक्टिव नहीं हुए। आज अगर आप एक्टिव हो रहे हैं, आज आप चाह रहे कि नहीं वो सुधार होना चाहिए, तो उसके लिए हमें क्या करना होगा, तो मैं आपको बता दूं, अब सिर्फ एक विकल्प है, वो है सिविल सूट करने का।
सिविल कोर्ट आप जाएंगे और आसानी से जो है आप सुधार करवा पाएंगे। उस व्यक्ति को नोटिस किया जाएगा जिसके नाम से जमीन का जो पुराना एक तरह से पुराना खतियान है वो तो एक तरह से केस ही करेगा। नया खतियान जिसके नाम से बना है उसको नोटिस भेजा जाएगा। नया खतियान वाले से पूछा जाएगा कि भाई बताइए ये जमीन कहाँ से मिला आपको, खरीदे थे? ये जमीन जो है किसी से खरीदे थे आप, या ये जमीन किसी ने आपको वसीयत किया है? अब उसके पास कोई जवाब नहीं। आप ये नया खतियान में जब आपका जमीन पता चल गया कि आपके नाम से त्रुटि हुई है, तो आप ये प्लॉट कैसे बेच दिए, किसको बेचे हैं, कितना पैसा लिए हैं? तो अब तो आपको पैसा वापस करना पड़ेगा। तो जमीन जिसकी है वो जमीन तो उसी के पास जाएगी। तो ये होता है समस्या। लोग आवेश में आकर, लोगों को लगता है कि ये जमीन नया मेरे नाम से खतियान बन गया तो अब मेरा ये हो गया। मामला जब कोर्ट में जाता है और हर तथ्य को देखा जाता है, देखिए नया खतियान आया किसी के नाम से तो वजह है उसका। नया खतियान तो बना ही है, पुराना किसी और के नाम से, नया किसी और के नाम से, लेकिन उस व्यक्ति को पुराना खतियान से जमीन बेचा गया था, पुराना खतियान के हिसाब से रजिस्ट्री हुई थी। तो ये है पूरी कहानी कि आपको कैसे कराना है सुधार। आशा करते हैं अब वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक जरूर कर दें। चैनल को पहली बार देख रहे हैं सब्सक्राइब करके जो बेल आइकन है उसको जरूर दबा लें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।